पूरा हॉलीवुड को भाई गालियां पड़ता है रीमेक बनाने के लिए, लेकिन एक एक्टर ऐसा है जिसके रीमेक पर लोग पैसा उड़ा देते हैं, जितना चाहे लूट लो। Ajay Devgn बंदे के पास अलग ही टैलेंट है। रीमेक तो हर कोई करता है, लेकिन इनके जैसा सिलेक्शन पावर किस फिल्म को रीमेक करना है वो शक्ति किसी के पास नहीं। दृश्यम को रीमेक किया तो ऐसा आइकॉनिक सिनेमा बना कि आज की डेट तक लोगों को लगता है कि वो ओरिजिनल फिल्म है, जबकि ओरिजिनल वाला उसका रीमेक होगा। box office पर रिजल्ट ये निकला, दृश्यम वन और दृश्यम टू रीमेक ने मिलकर टोटल पूरे दुनिया में साढ़े चार सौ करोड़ का बिजनेस कर डाला। कॉपी बोलोगे? उसके बाद भोला आया, जिसमें Ajay Devgn सर खुद डायरेक्टर बन गए। ऐसा स्टंटबाजी दिखाया, पब्लिक तो छोड़ो बाकी डायरेक्टर्स इनके पैरों में गिर गए। फिल्म को फालतू ये लोग ताना मारते हैं, जबकि भोला ने पूरा वर्ल्ड वाइड सेंचुरी मार के 123 करोड़ का बिजनेस किया था। किस एंगल से फ्लॉप बोलोगे? तो कुछ समझे दोस्तों। कुल मिला के तीन रीमेक और Ajay Devgn sir bank of India के बैलेंस में ऑलमोस्ट 600 करोड़ का खजाना आ गया। चीते की चाल बाज की नज़र और Ajay Devgn का रीमेक पर कभी शक नहीं करना चाहिए, लेकिन वो तो सस्पेंस फुल था, अब बंदा हॉरर में घुस गया है। गुजराती फिल्म वश को लोग पहचाने लग गए हैं इनकी वजह से। बात shaitaan का हो रहा है जो थिएटर में बैठे हुए लोगों के पेट में दर्द कर रहा है और दिमाग में छेद, हॉरर नहीं टॉर्चर बोल रहे हैं उसको। बात सच भी है, क्योंकि हॉलीवुड में इस लेवल का डिस्टर्बिंग सिनेमा बनाना तो छोड़ा, शायद किसी ने हिम्मत भी नहीं दिखाया होगा। और यही रीज़न है धराधर एक घंटा में तीस हजार टिकट बुक हो रहा है shaitaan का, वो भी ऑनलाइन वेबसाइट पर। ऑफलाइन में तो भीड़ बहुत लंबा होगा। एक्चुअली में ये जो भूत वाला सब्जेक्ट होता है ना, इसको लेकर हर किसी का ओपिनियन जरूर होता है, अच्छा बुरा, लेकिन इग्नोर कोई नहीं करता। इसीलिए जब टिकट बुक होता है ना दोस्तों, तो अकेला बंदा नहीं जाता, पूरा फैमिली जाके साथ देखता है। डरते हैं, एक दूसरे को डराते हैं, पैसा वसूल। और यही रीज़न है जिस वजह से shaitaan ने अचानक हॉलीवुड में बनने वाला सारा हॉरर फिल्म के कैटेगरी में सबसे बड़ा ओपिनियन मारा है। Day one Ajay Devgn team ने 15 करोड़ से ज़्यादा का collection करके सबके एक्सपेक्टेशंस जो 10 से 11 करोड़ मैक्सिमम था उसको फोड़ डाला। ये नंबर कितना बड़ा है आप उसको समझने के लिए इस साल का अब तक का सबसे बड़ा फिल्म फाइटर को पकड़ लो। ऋतिक रोशन जैसा बड़ा स्टार और टॉप लेवल का प्रमोशन करने के बाद day 1 का collection कितना आया? पूरा 22 करोड़। अब शायद Ajay Devgn का 15 करोड़ आपको सुनने में कम नहीं लग रहा होगा, है ना? वैसे box office खरगोश नहीं कछुआ जीतता है, और जब फिल्म वाकई अच्छा बनता है तो डे टू कभी day 1 से नीचे नहीं गिरता। तभी तो shaitaan ने शनिचर माने सेकेंड डे पर उन्नीस बीस करोड़ कमा डाला। लेकिन असली धमाके का आवाज़ आएगा संडे का collection के बाद, जहां पर फिल्म सबकी उम्मीदों से बहुत आगे निकलकर खरगोश बन के दौड़ लगा रहा है।
अर्ली प्रोडक्शन के हिसाब से shaitaan डे थ्री माने संडे को 25 से 30 करोड़ के बीच किया। हिसाब लगा के देखा तीन दिनों में Ajay Devgn की एक रीमेक फिल्म 60 करोड़ के नंबर तक पहुंच गया दोस्तों। बट दोस्तों फाइटर का तीन दिनों का collection पूरा 90 करोड़ था, लेकिन ये गेम पूरी तरह पलट गया था। मंडे से जब फिल्म 29 करोड़ से गिर के 8 करोड़ पर आ गया था। बस यही मुझे लगता है कि Ajay Devgn का रीमेक collection अपना असली जादू दिखाएगा, क्योंकि shaitaan का सब्जेक्ट ऐसा जो मंडे को 18 से 20 करोड़ का collection किया और डे फोर ये फिल्म 8 से 10 करोड़ का बिजनेस करके ये फिल्म वर्ल्ड वाइड लगता है डबल सेंचुरी मारेगा। और हाँ दोस्तों, shaitaan कोई बिग बजट फिल्म नहीं है, सिर्फ 60 करोड़ में सब कुछ रेडी हो गया था। Ajay Devgn, R Madhavan सबका फीस मिला के। बाकी वीडियो में कुछ अच्छा लगा कुछ ख़राब, नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं इसी तरह का एंटरटेनमेंट वीडियो फिर लेकर के आऊँगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye, take care.